Hello friends, welcome to basic classes. तो फ्रेंड्स, इस video me हम लोग सिद्ध करना सीखेंगे कि अंडर रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है। तो चलिए बिना स्किप किए video को शुरू करते हैं। देखिए, आपको तो पता होगा कि जो परिमेय संख्या जो होता है, जो परिमेय संख्या होता है वो पी अपान क्यू के रूप का होता है, ठीक ना। जो परिमेय संख्या होता है बराबर पी अपान क्यू के रूप का होता है, ठीक। और जो अपरिमेय संख्या होती है, जो अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या जो होती है वो पी अपान क्यू के रूप की नहीं होती है, ठीक। ये मैंने बस एग्जाम्पल के लिए ले लिया, इसको आपको मतलब सवाल में लिखना नहीं है, मैं बस एग्जाम्पल के लिए समझाने के लिए बस लिया है कि परिमेय और अपरिमेय क्या होता है, ठीक ना। अब देखिए इस क्वेश्चन को कैसे हल करेंगे कि सिद्ध करें कि अंडर रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है। सबसे पहले आप लिख दीजिए हल, यानी हम क्वेश्चन को हम सॉल्व कर रहे हैं, ठीक। अब देखिए आपको क्या करना है। अब, अब हमें दिया हुआ है कि सिद्ध करें कि अंडर रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है, ठीक ना। तो आपको इसका उल्टा मानना है। तो यहाँ पर लिखिए कि माना, माना कि अंडर रूट तीन, माना कि अंडर रूट तीन जो है एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है। हमें उल्टा मानना है हमेशा। माना कि अंडर रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये 2023 बोर्ड एग्जाम में पूछा भी जाएगा और ये हर साल पूछा भी जाता है, ठीक ना। जैसे मैं लिख रहा हूँ स्टेप बाय स्टेप उसको आपको लिखते जाइए, ठीक ना। तो माना कि अंडर रूट तीन एक परिमेय संख्या है, हमें अपरिमेय पूछा है लेकिन उसे हमें उल्टा मानना है, परिमेय संख्या मानना है। अब ये तो आपको पता होगा कि जब अंडर रूट तीन जब एक परिमेय संख्या होगा तो जाहिर सी बात है कि अंडर रूट जो तीन होगा वो पी बटा क्यू के रूप का होगा, पी बटा क्यू के रूप का होगा, क्योंकि हमने यहाँ पर ही देख लिया है कि जो अंडर रूट जो परिमेय संख्या होता है वो पी बटा क्यू के रूप का होता है। उसीलिए जब अंडर रूट तीन जब परिमेय संख्या होगा तो वो पी अपान क्यू के रूप का होगा। अब क्या करिए, इसे आप मान लीजिए समीकरण एक, इसे आपको मान लेना है समीकरण, समीकरण एक। और यहाँ पर आपको कुछ लिखना भी है, यहाँ पर आप लिखना है आपको कि Q is equal to not equal to zero. इसका कंडीशन भी है, इसका कंडीशन भी है कि जो Q है, जो, जो हर, सॉरी, हर है, ये जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक ना। जो हर है हमारा वो जीरो नहीं होना चाहिए। Q is equal to not equal to zero, जहाँ, जहाँ P और Q, P और Q P और क्यू सह अभाज्य संख्या है, सह अभाज्य संख्या है, सह अभाज्य संख्या है। इसको आपको जरूर से लिखना है इतना, ठीक ना, सह अभाज्य संख्या है। अब देखिए उसके बाद क्या लिखना है, उसके बाद यहाँ पर लिखना है यहाँ, यहाँ P और Q में, P और Q में एक के अतिरिक्त कोई भी, एक के अतिरिक्त, एक के अतिरिक्त कोई भी, कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। उभयनिष्ठ गुणनखंड का मतलब क्या होता है मैं अभी समझा रहा हूँ। उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, गुणनखंड नहीं है, इतना आपको लिखना है, ठीक। अब देखिए यहाँ मैंने क्या लिखा, यहाँ P और Q में एक के अतिरिक्त, यानी जो P है यहाँ पर तो एक छुपा है ना, Q है यहाँ पर भी तो एक छुपा है, एक के अतिरिक्त कोई भी संख्या नहीं है उभयनिष्ठ, यानी एक ही है जो दोनों में है, एक यहाँ पर भी है और एक यहाँ पर भी है, उसके अतिरिक्त कोई भी संख्या हमारी नहीं है। इसके लिखने का मतलब ये हुआ। अब क्या करना है आपको, जो हमने समीकरण माना है, जो हमने इसको, इसको जो समीकरण माना है ना, अब क्या करना है आपको, समीकरण एक में, समीकरण, समीकरण एक में, एक में दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों का आपको वर्ग करना है, ठीक ना। तो हमने समीकरण यहाँ माना है, इसका दोनों पक्षों का वर्ग करना है। तो यहाँ पर आपको लिखना होगा कि समीकरण एक में दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, ठीक ना, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, वर्ग करने पर, पक्षों का मतलब क्या होता है, L H S is equal to R H S, यानी एल एच एस ये और आर एच एस ये, इसका हम क्या करेंगे, वर्ग करेंगे, यानी स्क्वायर करेंगे करने पर, ठीक। अब देखिए जब अंडर रूट तीन का हम वर्ग करेंगे, अंडर रूट तीन का वर्ग बराबर पी बटे क्यू का वर्ग होगा ना, पी बटे क्यू का वर्ग। अब देखिए अब अंडर रूट तीन गुणे अंडर रूट तीन करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, अंडर रूट नौ मिलेगा, और अंडर रूट नौ से जब बाहर आएगा तो हमें तीन मिलेगा, तो तीन बराबर पी स्क्वायर बटे क्यू स्क्वायर हो जाएगा, ठीक ना। जब कोष्टक टूटेगा तो इस पर भी स्क्वायर और इस पर भी स्क्वायर होगा। आपको तो ये पता होगी कि जब कोई भी संख्या होती है तो उसके नीचे एक छुपा होता है। अब हमें क्या करना है, अब हमें इसका तिर्यक गुणा करना है, यानी तीन का गुणा इसमें और एक का गुणा हमें इसमें करना है, ठीक। तो तीन का गुणा जब हम इसमें करेंगे तो थ्री क्यू स्क्वायर यानी थ्री इंटू क्यू स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। Three into Q square is equal to one गुणे पी स्क्वायर में करेंगे तो हमें पी स्क्वायर ही मिलेगा। अब क्या करना है, आपको क्यू स्क्वायर को इधर ही रख लेना है और तीन को इधर पक्षांतर करके भाग के रूप में लेते जाना है, यानी पी स्क्वायर बटे तीन हो जाएगा। ठीक, यहाँ तक करने के बाद आप आपको क्या करना है, यहाँ तक करने के बाद कुछ अब आपको लिखना है। अब क्या लिखना है, यहाँ पर आपको चुकी लगा लीजिए, चूँकि यहाँ यहाँ जो पी स्क्वायर जो जितना हमने यहाँ पर किया है, जितने स्टेप को मैंने फॉलो किया है, उसी को आपको लिखना है। तो यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ पर क्या हो रहा है, चूँकि यहाँ तीन जो है, तीन जो है पी स्क्वायर को विभाजित कर रहा है, तीन जो है पी स्क्वायर को काट रहा है ना, मतलब भाग जा रहा है ना उसमें। उसी तरह यहाँ पर लिखा जाएगा उसी स्टेप में कि चूंकि यहाँ तीन पी स्क्वायर को क्या कर रहा है, विभाजित करता है, थ्री थ्री स्क्वायर जो तीन है पी स्क्वायर को विभाजित करता है, ठीक ना, विभाजित करता है। ये पहला स्टेप हो गया, ठीक, करता है। अब दूसरा स्टेप क्या हो जाएगा, अतः पी भी तीन को विभाजित करेगा, अतः जो हमारा पी भी है ना, चूंकि पी भी, चूंकि पी, पी भी तीन को विभाजित करेगा, पी भी तीन को विभाजित करेगा। ये हमारा हो गया दूसरा स्टेप, विभाजित करेगा। जितने मैं स्टेप को लिख रहा हूँ उसको आपको लिखना है, क्योंकि एक भी स्टेप मिस हुआ तो आपके मार्क्स कट सकते हैं। ये पाँच नंबर का क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है और इस बार भी बोर्ड एग्जाम में पूछा जाएगा। अब देखिए ये दूसरा स्टेप हो गया। अब तीसरा स्टेप क्या लिखना है, अतः अतः हमारा हमारा माना गया कथन, माना गया कथन, माना गया कथन, माना गया कथन गलत है या असत्य है, ठीक, माना गया कथन गलत है या असत्य है, जो भी आपको मन करे वो भी लिख सकते हैं। अतः हम यह कह सकते हैं, अतः हम यह, अतः हम यह कह सकते हैं, कह सकते हैं, कह सकते हैं कि अंडर रूट तीन क्या है हमारा, पर अपरिमेय संख्या, अंडर रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है, हमने यहाँ पर सिद्ध कर दिया, ठीक ना, अपरिमेय संख्या है। इतने मतलब मैंने इतने स्टेप को लिखा है, तो यहाँ पर जो मैंने किया उसी स्टेप को मैंने लिखा और प्रूफ भी किया कि जो अंडर रूट तीन है क्या है, ये एक अपरिमेय संख्या है, ठीक ना। तो video आपको अगर अच्छी लगी होगी तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिएगा और कमेंट करिएगा कि अगली video हम किस टॉपिक पर बनाएं। मिलते हैं अगले video में, अब तक के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।